साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है स्वावलंबी। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, एक बच्ची ने अपनी माँ को पूछा, माँ हम कहाँ जा रहे हैं? माँ को कपड़े बैग में डालते देख तीन वर्षीय चांदनी पूछने लगी। अब चांदनी की माँ रितु ने प्यार से बेटे की ओर देखते हुए कहा, तुम्हारी नानी बीमार है, हम उन्हें देखने जा रहे हैं। अभी कुछ ही देर में तुम्हारे पिता आ जाएंगे तो हम निकल पड़ेंगे। राकेश के घर में आते ही चांदनी पापा पापा आ गए कहकर दौड़ी। राकेश ने स्कूटर पर बैग रखा और झटपट माँ बेटी सवार हो गई। रितु थोड़ा बड़बड़ाई कि अगर गाड़ी कर लेते तो कौन से खर्चे का पहाड़ टूट जाता। अरे एक नहीं दस जगह फ़ोन किया, सबके सब शादियों में व्यस्त हैं, राकेश ने ऐसा कहा। राकेश का भी अपना ही अंदाज था। छोटी सी मिठाई के डिब्बे बनाने की फैक्ट्री थी, ज़्यादा नहीं, बस गुजारे लायक अच्छा कमा रहा था। देखते ही देखते उनका स्कूटर हवा से बातें करने लगा। पीछे बैठी रितु ने कहा, धीरे चलाओ, मायके पहुंचने की जगह कहीं ऊपर ना पहुंच जाएं। दोनों पति पत्नी अपने ही मजाक पर हंसने लगे और चांदनी हमेशा की तरह स्कूटर पर आगे खड़ी थी। अभी कुछ आगे ही बढ़े थे कि पीछे से तेजी से आते ट्रक का संतुलन बिगड़ा और राकेश का स्कूटर देखते ही देखते एक तेज वेग से जाकर गिरा। तीनों के शरीर अलग अलग दिशाओं में उड़े। राकेश और रितु ने वहीं दम तोड़ दिया और चांदनी एक घास फूस के ढेर पर जा गिरी और उसे ज़्यादा चोट नहीं आई थी। देखते देखते पास की दुकानों से लोग दौड़े चले आए। हादसा बहुत भयानक था। पल में एक हंसता खेलता परिवार उजड़ गया। खबर पाकर पुलिस आई। चांदनी के नाना और मामा दौड़े आए। बेटी और दामाद के मृत शरीर देखकर पिता की छाती फटने को आई। पिता के गांव में ही दोनों का दाह संस्कार किया गया। राकेश के परिवार में सिवाय दूर के चाचा के अलावा और कोई नहीं था। राकेश के माता पिता छोटी उम्र में ही चल बसे थे। जाहिर था कि अब चांदनी की परवरिश की जिम्मेदारी नाना के ऊपर आ गई। चांदनी को जब देखती तो बीमार नानी को अपनी बेटी रितु याद आती। सदमा वो ज़्यादा दिनों तक सहन न कर सकी और एक महीने के बाद उनकी भी मौत हो गई। चांदनी के नाना चांदनी की परवरिश के लिए अपने बेटा और बहू पर निर्भर थे। चांदनी की मामी मालती ने भी अपना पूरा प्यार चांदनी पर लुटाया। अपने दोनों बच्चे वैभव और निकी के साथ चांदनी की परवरिश करने लगी। शुरू शुरू में तो सब ठीक रहा, लेकिन धीरे धीरे सब बदलने लगा। तेरे मेरे का फ़र्क दिल में आ गया। आठ साल की चांदनी में उसे एक सहायिका नजर आने लगी। गुड्डा गुड़िया खेलने की उम्र में वो आंगन साफ करने लगी, बर्तन मांजने लगी और मालती बड़ी चतुराई से चांदनी के दिलो दिमाग पर हावी होने लगी। नाना और मामा सुबह ही घर से निकल जाते। उनकी छोटी सी साइकिल रिपेयरिंग की दुकान थी।
उस पर नई नई साइकिलें बिकने लगी, नित नया माल आने लगा और मामा ने पता ही नहीं चलने दिया पैसा कहाँ से आ रहा है। चांदनी के पिता की फैक्ट्री और घर बेचकर जो भी पैसा आया, सब का सब चांदनी के मामा ने अपने काम में लगा दिया। बूढ़े नाना के पास चुप रहने के अलावा कोई रास्ता नहीं था। बारह सालों तक पहुंचते पहुंचते चांदनी काफ़ी रसोई के काम सीख गई। अब बहुत सी चीज़ें उसे धीरे धीरे साफ नजर आने लगी कि मामी माँ नहीं है और ये घर वैभव और निकी का ज़्यादा है, मेरा कम। मेरी ज़िद पसंद कभी बड़ी बहन तो कभी छोटी बहन के नाम पर दबा दी जाएगी। चांदनी बहुत ही शांत और सरल स्वभाव की लड़की थी। पंद्रह सालों तक मामी ने ज़्यादातर काम चांदनी के हवाले करके खुद नए शौक पाल लिए। घर के काम करने के अलावा चांदनी अपनी पढ़ाई भी करती थी। स्कूल के सामने के अस्पताल से जब नर्सों को सामने से आता देखती, वो ज़रूर मुस्कुराती थी। ज़्यादा उसे जीवन की दिशाओं का पता नहीं था, लेकिन नर्सों को देखकर उसके मन में भी नर्स बनने की कामना जाग जाती। अट्ठारह साल की उम्र तक चांदनी ने अपने स्कूल का सफ़र अच्छे अंकों से पास किया और अपने नाना को अपना लक्ष्य बताया। नाना जानकर खुश हुए कि वो नर्स बनना चाहती है, लेकिन जैसे ही ये बात चांदनी के मामा मामी को पता लगी तो जैसे घर में भूकंप आ गया। मालती का स्वर बंद होने का नाम नहीं ले रहा था कि बाबूजी यहाँ कोई खजाना दबा है। चार साल इसकी पढ़ाई, हॉस्टल, किताबें, खर्चा कहाँ से लाएंगे हम? पहले से ही हम तो वैभव के कॉलेज के खर्चों से दबे पड़े हैं। चांदनी दो साल और अच्छे से घर का काम सीख ले तो हम इसकी शादी कर देंगे, इससे ज़्यादा हमसे कुछ नहीं होगा। दूसरे कमरे में बैठी चांदनी के कानों में मामी की आवाज़ें पड़ रही थी। उसके सपने दम तोड़ रहे थे। वो अपने मन में कई बार रोई, लेकिन आज बहते हुए आंसुओं को उसने बहने नहीं दी। हुआ वैसा ही जैसा चांदनी की मामी ने चाहा। चांदनी घर के काम ही करती रही। उसके बाद उसके लिए लड़का देखा जाने लगा। कई लड़के देखने के बाद चांदनी के मामा और नाना को अशोक, जिसका कपड़े का व्यापार था, परिवार के नाम पर सिर्फ माँ थी, वो सब पसंद आया तो धूमधाम से उन्होंने चांदनी की शादी अशोक से कर दी। अब गुणों की खान चांदनी ने ससुराल जाते ही घर का सारा काम संभाल लिया। सास को रानी बना दिया और पति को परमेश्वर। बाहर की दुनिया से चांदनी ज़्यादा वास्ता नहीं रखती थी, उसका घर ही उसकी दुनिया थी। समय एक सा नहीं रहता। एक साल के बाद अशोक को व्यापार में घाटा हुआ, लाखों का कर्जा आ गया। पैसे की किल्लत में वो मारा मारा हर अपने के दर आगे जाने लगा। फिर किसी ने उसको बता दिया कि चांदनी के पिता की संपत्ति बेचकर जो पैसा आया होगा वो कहाँ गया। पत्नी को कहा जाकर अपना हिस्सा मांगो। कहा जाए तो ये हुआ कि अशोक के मन में लालच आ गया। अब उसे लगा कि मेरे आंगन में ही छुपा था खजाना। उसने छान मारा सारा ज़माना।
मौका देखते ही उसने चांदनी को कहा तो चांदनी ने इनकार कर दिया कि अब उस घर में मेरे लिए कुछ भी नहीं है। अब अशोक कहाँ हार मानता। उसने एक नहीं, दो नहीं, तीन बार चांदनी को मायके भेजा और हर बार वो बात किए बिना सबसे मिलकर आ गई। वो जानती थी कि उस घर में बार बार जाना पानी में लाठी मारने के बराबर है। पत्नी का साथ ना मिलता देख माँ ने सलाह दी इसे बाहर घुमाने ले जा, खिला पिला कुछ शायद तेरे काम आ जाए। अशोक को ये बात अच्छी लगी। वो दो दिनों के लिए चांदनी को शहर घुमाने ले गया। फूल उगाने के लिए ज़मीन तैयार करने की कोशिश करने लगा। चांदनी पूरा दिन खुश रही। कई सालों बाद उसे ऐसी खुशी मिली थी। घर लौटते हुए वापसी में वो कुछ खाने के मकसद पर एक हाईवे पर बने हुए ढाबे पर रुके। वहाँ अशोक ने चांदनी को बड़े प्यार से कहा कि हम मुसीबत में हैं, वो जाकर मायके में अपना हिस्सा मांगे। पति के मुंह से फिर वही बात सुनकर चांदनी ने कहा, एक नहीं हजार बार कहोगे तो मेरा जवाब ना ही है। अशोक ये सुनकर पागलों की तरह झल्ला उठा। इधर उधर घूमते हुए बड़बड़ाने लगा, इसे मेरी अहमियत का एहसास नहीं है, पता चल जाएगा जब इसे छोड़ कर जाऊंगा। उसने सोचा इसे थोड़ी देर के लिए अकेला छोड़ देता हूँ, क्या पता इसका दिमाग ठिकाने आ जाए। ये सोचते हुए उसने एक योजना बनाई। चांदनी को कहा, मैं यहाँ से पंद्रह मिनट की दूरी पर मेरा एक दोस्त रहता है, वो कुछ पैसे मुझे देने के लिए तैयार है, तब तक वो खाना खाए और वो पैसे लेकर आ जाएगा। चांदनी ने कहा, मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी। लेकिन अशोक ने कहा, मैं अभी आ जाऊँगा, तुम यहीं बैठी रहो। चांदनी को वहाँ छोड़कर अशोक वहाँ से निकल गया। पास की दूरी पर ही उसका एक दोस्त रहता था, वो उसके पास चला गया। अब अशोक के मन में भी यही चल रहा था कि मेरी पत्नी अकेली बैठी है, थोड़ी देर के बाद वो लौट कर चला जाएगा और तब शायद उसकी पत्नी को समझ आ जाए। अब अशोक को उसका मित्र काफ़ी सालों के बाद मिला था, तो वो लोग खाने पीने में व्यस्त हो गए। अब अशोक को वहाँ से निकले एक घंटे से भी ज़्यादा का समय हो गया था। जिस ढाबे पर चांदनी बैठी थी वो बाबा भी चांदनी को देख रहा था। जब दो तीन घंटे तक अशोक नहीं आया तो ढाबे वाले बाबा ने आकर चांदनी से सारी बात पूछी। चांदनी ने कहा, मेरे पति ने कहा था कि वो भी पंद्रह मिनट में आ जाएंगे, ना जाने कहाँ रह गए। बाबा ने कहा, बेटी फ़ोन तो कर लो। चांदनी ने कहा, मेरे पास फ़ोन नहीं है बाबा। तो बाबा ने पूछा, क्या तुम्हें नंबर याद है? चांदनी ने कहा, हाँ नंबर याद है। बाबा ने कहा, मेरा फ़ोन लो और जब तक वो फ़ोन नहीं उठाता फ़ोन करती रहो। चांदनी ने कहा, धन्यवाद आपका। लेकिन अशोक तो फ़ोन उठा ही नहीं रहा था। अब तो चांदनी को डर लगने लगा। देखते ही देखते अंधेरा होने लगा। जब चांदनी को कुछ नहीं सूझा तो उसने अपनी सास को फ़ोन लगाया। तो सास ने बताया कि उसकी बात बेटे से हो गई है, वो ठीक है, जल्दी लौट आएगा।
अब चांदनी को ये सुनकर राहत मिली कि उसका पति ठीक है, लेकिन उसने ये सब क्यों किया? कहीं उसे तंग करने के इरादे से तो नहीं। ये ख्याल आते ही चांदनी का दिल बैठ गया। पति की इस गलत हरकत से उसकी आत्मा दर्द से भर गई। उसने पैसों के लिए ऐसा क्यों किया? अब रात के दस बज गए थे, बाबा भी ढाबा बंद करने की तैयारी में थे। ना जाने कितने अच्छे लोगों की और बुरे लोगों की नज़र चांदनी पर पड़ी। तभी आखिर वहाँ गाड़ी आ गई, जिसमें एक पति और पत्नी दोनों डॉक्टर थे। उन्हें भी चांदनी के बारे में बाबा से सारी कहानी पता चल गई। निकलने से पहले उन्होंने चांदनी को कहा, अगर वो चाहें तो उनके साथ चल सकती है, सुबह वो उसे गांव छोड़ देंगे। बाबा ने चांदनी को कहा, बेटी तुम सोच लो अच्छे से, वरना मेरे साथ मेरे घर चलो। मेरे घर में मेरी पत्नी है, तुम्हें परेशानी नहीं होगी। चांदनी उठकर गाड़ी तक पहुंची तो सन्न रह गई। खुले शीशों से उसे साफ आवाज़ आ रही थी कि लगता है ये कोई अनपढ़ गंवार है, इसका पति इसे छोड़ गया, हम इसे रख लेंगे, नौकरानी बना देंगे। अब उनकी आवाज़ से चांदनी दौड़कर बाबा के पास आई और कहने लगी, बाबा मैं तुम्हारे साथ जाऊंगी। आधी रात तक बाबा की पत्नी से बातें करती रही, उन्हें भी अपने जीवन की कहानी बताई। फिर अकेली बैठी सोचती रही। अब तो चांदनी की सोच भी बदलने लगी थी। उसे अपने पति पर बहुत गुस्सा आ रहा था और अब वो मानसिक रूप से मजबूत भी बनने लगी थी। उधर आधी रात को जब अशोक का नशा थोड़ा कम हुआ तो पहले उसे चांदनी का ख्याल आया। डर के मारे उसका शरीर कांपने लगा। पश्चाताप और आत्मग्लानि से उसके आंसू बहने लगे। उसे अपने ऊपर धिक्कार आने लगा। गाड़ी में बैठते ही उसने उस नंबर पर फ़ोन किया जिस पर उसकी पत्नी ने कई बार फ़ोन किया था। अब थोड़ी देर के बाद ही अशोक ढाबे के बाहर खड़ा था। सुबह के पाँच बजे जब बाबा और चांदनी निकलने के लिए तैयार हुए तो बाबा की पत्नी ने पूछा, क्या सोचा बेटी, कहाँ जाओगी, अपने नाना के घर या पति के घर? चांदनी ने कहा कि मैं अपने पति के घर जाऊंगी। एक औरत के लिए उसके पति के घर से बढ़कर कोई सुरक्षित घर नहीं, ये मैंने एक रात में जान लिया। अंधेरे में छोड़कर उसने मुझे उजाला दिखाया, अब उसे रोशनी में लाना मेरी जिम्मेदारी है। एक आत्मविश्वास से भरी चांदनी ये कहकर अम्मा से गले मिलकर चल दी। अम्मा ने आशीर्वाद देते हुए कहा, खुश रहो बेटा। ढाबे पर पति की गाड़ी देखकर वो बाबा को धन्यवाद देकर गाड़ी की पिछली सीट पर बैठ गई। एक सप्ताह तक अशोक पागलों की तरह पत्नी की माफ़ी के लिए उसके आसपास घूमता रहा और आखिर एक रात रो पड़ा। आत्मा पर पड़ा बोझ उसे खाए जा रहा था। चांदनी ने आखिर एक शर्त पर पति को माफ़ करने की बात की कि वो आगे पढ़ना चाहती है, नर्स बनकर अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती है। अशोक पत्नी की खुशी के लिए सब करने को तैयार था। चांदनी को नर्सिंग में दाखिला ही नहीं बल्कि बैंक से शिक्षा ग्रहण करने के लिए लोन भी मिला। चांदनी ने जैसे ही अपनी नर्स की डिग्री ली, तुरंत उसे एक अच्छे अस्पताल में नौकरी मिल गई। और फिर एक सुबह ऑपरेशन थिएटर में चेहरे से मास्क हटाते ही सामने खड़े डॉक्टर ने कहा, मैंने तुम्हें कहीं देखा है।
ये सुनकर चांदनी ने कहा, मैं वही ढाबे वाली लड़की हूँ सर, जिसे आप और आपकी पत्नी अपने घर की नौकरानी बनाना चाहते थे। मुझे स्वावलंबी बनाने में काफ़ी हद तक आपकी पत्नी का योगदान भी रहा है। डॉक्टर हैरानी से चांदनी की ओर देख रहा था और चांदनी ये बोलकर वहाँ से मुस्कुराकर चल दी। साध संगत जी, एक ही रात की चुनौती ने चांदनी को स्वावलंबी बनने के लिए ढेर सारा आत्मविश्वास दे दिया था। इसी आत्मविश्वास की ज़रूरत हर इंसान को होती है अगर वो अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहता है। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी के साथ। साथ संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.